ध्यान घ्यान और सफलता सेल पर आगन में सेलेक्शन इस सेल में आपको मिलेंगे अप्टू 90% तक का डिसकाउंट 20 से 22 जून तक तो अगर आप भी SSC, Banking, Railway, UGC Net, CSIR Net, Defense, AEJ, Gate, State PSC और UPSC से एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो तुरंत जाइए और टेश्बुक सुपर कोचिंग में इन्रोल कीजे और अपनी तयारी अभी शुरू कीजे और अपने जीवन में योग के लिए हमेशा समय निकालिए क्योंकि टेश्बुक आपकी अच्छी सेहत और आपकी सिलेक्शन की हमेशा काम ना करता है पेशन के साथ जोड़ेंगे करिंटू के साथ reflective के सबसे पहले सबसे तो सभी लोगों को घर सब्सेथ 105 जूड़ीैं क्या कर देंगी सब्सेंदक पर अपढ़ंगे मोटीवेशनल कोट के साथ अच्छमीन दोस्तो always make a total effort even when the odds are against you दोस्तो जब भी आपके विपरीद दोस्तो समय चल रहा हो तो भी आपको अपना पूरा effort देना चाहिए क्योंकि तभी आप अपने मंजिल को हासिल कर पाओगे क्योंकि जब आपके साथ ही दोस्तो आपके किस्मत होगी आपका सब कुछ चल रहा होगा तब तो दोस्तो सारी चीज़े अच्छी हो रहे होंगे लेकिन जब opposite चीज़े हो रहे होंगे तब आपको main मेहनत करनी होती है इसलिए हम लोग यहाँ पर मिलते हैं Monday to Friday सुबह 6 से 7 बजे जहाँ पर हम लोग करते हैं DCA, DCA क्या है? या तो हम लोग weekly current affair के साथ या monthly current affair के साथ या फिर किसी special class या तो GK या तो 12 month class रैट तो इसके साथ हम लोग जोड़ते हैं तो आप में साथ यहाँ पर इन classes में जोड़ सकते हैं तो चलिए इसके साथ आगे बढ़ेंगे और आज है important day आज है 21st जून और 21st जून को मनाया जाता है International Day of Yoga तो सबसे पहले तो सभी लोगों को International Day of Yoga की हर्दिक शुपकामना है और 21 जून को यह मनाया जाने वाला है तो आज 21 जून है और इसको डिसाइड किया गया था December 2014 में की celebrate करना चाहिए ठीक है और पहली बार United Nation ने इसको जो है accept किया और इसको कहा कि 21 जून को मनाया जाएगा लेकिन first time celebrate कब हुआ तो पहली बार celebrate हुआ था 21 जून 2015 में ठीक है और अगर हम बात करते हैं 2022 में 2022 में भी 21 जून को celebrate हुआ था इसकी theme क्या थी इसकी theme थी yoga for humanity क्या थी yoga for humanity ठीक है और इस बार की theme क्या है 2023 की तो इस बार की theme है humanity मानवता क्या है मानवता इसकी theme है यह याद रखेगा इस बार जो है प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी वो दोस्तों खुद पाडिसिपेट कर रहे हैं तो UN Headquarter पर कहां पर UNHQ United Nation Headquarter पर और United Nation का Headquarter कहां पर है तो New York में है कहां पर है New York में है यह याद रखेगा अगर मैं दोस्तों अगर बात करता हूँ योगा की तो योग सूत्र आपने लोगे ने सुनाओगा योग सूत्र तो योग सूत्र किसके दौरा दिया गया था तो योग सूत्र दिया गया था पतंजली के दौरा किसके दौरा पतंजली के दौरा दिया गया था यह याद रखेगा ठीक है तो यह कुछ important important facts है यह आप कि आपको हूमवाउग भी दिया था उससे पहले लेकिन आपको बता दूँ आज World Music Day भी है क्या है ? World Music Day , और World Music Day है तो सभी लोग comment box में बदाईएगा कि आपकाativesसांग क्यों सा हे कमेंट करके बताईएगा ? Cloud. Last के बाद आपको बताना है आपका favorite song कौन सा है ये भी आप बता सकते हैं तो आज क्या है world music day भी है और क्या है यहाँ पे international day of yoga चलिए इसी के साथ आगे बढ़ें ठीक है और एक और important day important day और कौन सा है summer solistice day कौन सा है summer solistice summer solistice day दोस्तों इसलिए कहा जाता है क्योंकि आज के दिन क्या होता है सबसे बड़ा दिन होता है तो भाई आज आप काउन करके रखेगा देखने को आपको लगेगा कि सबसे बड़ा दिन longest day ठीक है इसको हम लोग summer solistice day कहते हैं longest day सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटी रात होती है ठीक है तो हो सकता है आज आप सोएं और आपको पता भी न चले कि कब सुबह हो गया बोलेंगे वो तो रोजी पता चलता है सर कि हमें पता ही नहीं चलता है कि सुबह कब हो गई रहे अचा यह तो सबसे बड़ा दिन की बात हो गई अगर विंटर सॉलिष्टिस की बात करेगा विंटर सॉलिष्टिस मतलब सबसे बड़े रात की बात कर रहा है विंटर सॉलिष्टिस जो है सबसे बड़े रात की बात कर रहा है तो लॉंगेस्ट नाइट जो है यह कब होती है तो longest night याद रखेगा 22 December को होती है, ठीक है, तो ये चीजे याद रखेंगे, चले आगे, चले आगे बढ़ते हैं अगले slide पे, ये रहा आपके लिए question दोस्तों जो आपको मैंने कल question दिया था, recently PM in his मन की बात mentioned मियावाकी method, क्या मियावाकी method? who is the inventor of मियावाकी method? हाली में PM ने अपने मन की बात में मियावाकी पदती का जिक्र किया था, मियावाकी पदती की अविशकार किसने की है, तो यहाँ पर आपके सामने नाम लखा है, अकीरा मियावाकी, क्या नाम है इनका, अकीरा मियावाकी नाम है, इनका ये याद रखेगा, ठीक है इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूंगा ये डेली क्लास होती है, मंडे टू फ्राइडे, सुबच 6 से 7 बजे, जहां पर आप में साथ जुड़ सकते हैं और अगर आप तैयारी कर रहे हैं, CGL की, CHSL की, MTS, GD, STINO, IMD, Delhi पुलिस तो आप लोग जुड़ सकते हैं, सुपर कोचिंग पे, क्योंकि टेस्ट बुक लेकर आया है, ध्यान, ग्यान और सफलता सेल जहां पर आपको सारे SST का कंटेंट सिर्फ एक ही कोर्स में मिल जाता है, जो 2999 का है, आप उसको 454 रुपए में खरीद सकते हैं और साथ में उस मिलेगा, फ्री टेस्ट बुक पास, सिर्फ आपको करना क्या होगा, इस ओफर के लिए, अवेल करने के लिए, कूपन कोड यूज करना होगा, गौरव M, G-A-U-R-A-V-M, जैसे आप इसका इस्तमाल करेंगे, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, और आ आपका प्रिवेश डे का कॉशन भी रिवाइज दोता रहे, तो यहाँ पर येस, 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 तो पहला कॉशन आपके स्क्रीन पर ये रहा, विच ओफ दी फॉलॉइंग पेयर वॉन, मैंस डबल टाइटल अट दी इंडोनेशिया ओपन इन जून 2023, निमलिखित में से किस जोडी ने, जून 2023 में इंडोनेशिया ओपन में पुरुश यूगल खिताब जीता है, किसने जीता है, A option, A option, correct answer हो जाएगा, A option, सात्विक साहिराज रंकिरेड़ी और चिराग शेटी, ठीक है, चले, अगला कॉशन, Which of the following football team won the UEFA Nations League 2022-2023 final, ठीक है, निमलिखित में से किस football team ने, UEFA Nations League 2022-2023 का final जीता है, Spain, Italy, Croatia और Netherlands, किसने जीता है, Spain, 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 तो correct answer होगा, Spain, Spain ने जीता है, किसको हराया है, Croatia को हराया है, राइट, आगे बढ़ते हैं, Which of the following press awarded, गांधी Peace Prize for 2021, निमलिखित में से किस press को, जो है, 2020 के लिए, गांधी, सान्ती, पुरुषकार से समानित क्या गया है, गीता प्रेस, गोरखपूर, या फिर Pan, Macmillan, इंडिया, Penguin, Random House, इंडिया, या फिर Harper, Colin, Publisher, इंडिया, गीता प्रेस, गीता प्रेस, गीता प्रेस, तो correct answer होगा, गीता प्रेस, गोरखपूर, इस दी, correct answer, option number one, जो है, correct answer होगा, ठीक है, अगला question आपके लिए यह रहा, what is the name of the mascot for 37th national games, 37th राष्टी खेलों के शुभांकर का नाम क्या है, क्या वो, सवज है, शेरा है, मोगा है, या फिर स्टंपी है, क्या है यहाँ पर, मोगा, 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 तो correct answer है आपके होगा, मोगा is the correct answer, यह याद रखेगा, mascot of 37th national game, ठी अगला question, which of the following team won the Intercontinental Cup in Bhuvaneswar in June 2023, ठीक है, निमलिखित में से, किस team ने जून 2023 में भुवनेशवर में Intercontinental Cup जीता है, इंडिया, लेवनोन, वेनुटा और मंगोलिया, यहाँ पर इंडिया, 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 तो दोस्तों, अपना प्यारा भारत बिल्कुल correct answer है, यहाँ पर correct answer होगा, option number one, ठीक है, अगला question, who has won the squash world cup title 2023, squash wish cup 2023 का खिताब, किस ने जीता है, यूएस ने जीता है, एजिप्ट ने, UAE ने, या फिर इसराइल ने, किस ने जीता है, यहाँ पर कहते सर, एजिप्ट, एजिप्ट, तो correct answer हो जाएगा, एजिप्ट, एजिप्ट की capital क्या है, एजिप्ट की capital है, काईरो, ठीक है, चले, आगे बढ़ते हैं, अगला question आपके लिए, who has conferred fourth national water award in June 2023, जून 2023 में, चौथा, चौथा राश्टी जल पूरुसकार किसे प्रदान किया गया है, नरेंद्र मोदी, अमिशा, जगदीब धनकड और राजनाथ सिंग, यहाँ प है, चले, अगला question आपके लिए यह रहा, what is the national working plan code 2023, released by the ministry of environment, forest and climate change for, पर्यावरण 1 एवं जलवाईू परिवंतर मरताले जो है, द्वारा जारी, राश्ट्रिकार योजना code 2023 किसके लिए जारी किया गया है, Setting up new wildlife sanctuaries, scientific management of forests and evolving new approaches, protection of endangered species या urban development plans, क्या होगा यहाँ पर, B option, B option कह रहे हैं, correct answer यहाँ पर हो जाएगा, B option, scientific management of forests and evolving new approaches, वनों का वैज्ञानिक प्रवंधन और नए द्रिष्टी कोड विक्सित करना, इसका main उद्देश है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 4th G20 tourism working group and tourism ministerial meeting held at which place, 4th G20 परेटन कारे समू, और परेटन मंतरियों की बैठा किस स्थान पर आयोजित हुई है, क्या वो मुंबई, जैपूर, गोवा और पूने, कहाँ पर हुआ है, गोवा, गोवा, कह रहे हैं, correct answer हो जाएगा, गोवा is the correct answer, and what is the capital of गोवा, गोवा की capital क्य है, राजधानी, तो पनजी है, ठीक है, पनजी इसकी राजधानी है, यह याद रखेगा, आगे बढ़ते हैं, अगला आपके लिए रहा, where did the Indian Renewable Energy Development Agency, IREDA, participate in 3-day exhibition in June 2023, भारती नवी करनी, उर्जा अविकास अजेंसी, ने जून 2023 में, तीन दिवसी प्रदर्शिनी में, कहाँ भाग लिया है, Sydney में, Paris में, Tokyo में, या फिर Munich में, कहाँ पर लिया है, Munich, Munich कहरे रहे हैं, correct answer हैं, Munich, Germany, जितने लोग, option number 4 कहरे हैं, उनका correct answer होगा, अगला question आपके screen पर ये रहा, which of the following person will become first Muslim woman to be federal judge, ठेक है, निमलिखित में से, कौन सी विक्तिकत संगी, संगी, न्याइधी, न्याइधीश, बनने वाली पहली Muslim महिला बनेंगी, क्या वो, जाहिद कुरेशी है, नुसरत जहान चौधरी है, या फिर अमीना असलिमी है, या फ फिर जो है, correct answer हो जाएंगी, ठेक है, अगला question आपके लिए रहा, what was the name of the leak that Daniel Ellsberg was involved in, उस leak का क्या नाम था, जिसे में Daniel Ellsberg शामिल थे, गल्फ ओफ, टोकिन इंसिडेंट, पेंटागोन पेपर, या वाटर गेट, स्केंडल, इरान कॉंटरा फेर, पेंटागोन, पेंटागो जिसमें Daniel Ellsberg evolved है, ठीक है, चले, आगा बढ़ते हैं, अगला जो है, पैडलर मुदित डैनी, स्क्रिप्ट हिस्ट्री बिकम फर्स्ट इंडियन, तो बैग NCTTA, Male Athlete of Year Award, वेर इस मुदित डैनी फ्रॉम, ठीक है, पैडलर मुदित डैनी ने, रचा इतिहास, NCTTA, जो है, कोलकता, इंडिया, और चिन्ने, इंडिया, मुंबई, मुंबई, तो correct answer हो जाएगा, मुंबई is the correct answer, मुंबई is known as financial capital, वित्ती राजधानी कहा जाता है भारत की, ठीक है, अगला question, who won the gold medal in the men's compound individual final at the world cup stage 3, विशु कप stage 3 में पुरुषो के compound, व्यक्ति गत final में किसीने स्वन पदक जीता है, लुकास अबर्यू, अभिशेक वर्मा, जेम्स लुट्स और माइक स्कॉल सर, यहाँ पर कहरें सर, अभिशेक, अभिशेक वर्मा is the correct answer, कौन हो जाएगे, अभिशेक वर्मा जो है, यहाँ पर correct answer हो जाएगे, अगला question, what is the primary purpose of आदित L1 mission, आदित L1 mission जो है, उसका प्राथमिक उद्देश क्या है, क्या studying the Mars Geological Activities, studying the Moon Service Phenomena, studying the Earth Atmospheric Conditions, studying the Sun Surface, जल्दी से बताएगे, 444, जितने लोग 4th option कहरें, उनका correct answer होगा, आदित तो एक्चुली क्या है, पर्यावाची है, सूरी का, हना तो आदित याद रखेगा, सूरी का पर्यावाची, मतलब Sun Surface की Phenomena की study करेगा, यह ठीक है, चले, आगे बढ़ते हैं, अगला question है, what is the name of the Indonesian communication satellite that was launched by SpaceX on June 18, 2023, SpaceX द्वारा 18 जून 2013 को launch किये गए, इंडोनेशियाई संचार उपग्रह का क्या नाम है, क्या वो, सतरिया है, नुसंतरा है, या फिर नुसंतरा लीमा है, या फिर नुसंतरा त इरती है, यहाँ पर कहरे सर होना चाहिए, सतरिया सतरिया करेक्ट आंसर जागा, सतरिया वन हो जाएगा, करेक्ट आंसर ठीक है, अगला question आपके लिए रहा, who has won Canadian Grand Prix, Canadian Grand Prix किसने जीता है, लिविस हमिल्टन ने, कार्लोस सैंज ने, मैक्स वेस्टेपन, या फिर चार्ल्स ले अगला question आपके लिए, how many MQ-9B armed drones is India planning to acquire from the US, भारत अमेरिका से कितने MQ-9B ससस्तर ड्रोन प्राप्त करने की योजना बना रहा हैं, 31, 44, 34 और 30, कितने खरिदने की बात कर रहे हैं, 31, 31, जितने लोग 31 कह रहे हैं, उनका बिल्कुल correct होगा, option number 1 is the correct answer, ठीक है, अगला question, what does द दक्षिता, दक्षिता stand for in the context of GIGOT कर्मयोगी platform, ठीक है, यहाँ पर IGOT कर्मयोगी platform के संदर में, दक्षिता का क्या मतलब है, development attitude knowledge skill for holistic training and administration, development of attitude knowledge skill for holistic transformation in administration, development of administrative knowledge skill and holistic transformation in attitude, और development of ability knowledge skill for holistic training and administration, यहाँ पर करसर, option number 222, तो correct answer होगा, option number 2 is the correct answer, अगला question आपके लिए रहा, who has been appointed as new RAW chief, RAW का नया प्रमोख किसे जो है, नियुक्त किया गया है, रवी सिनहा है, अजय सूध है, लक्षमी तिवारी है, या फिर रमा शंकर तिवारी है, कौन है, यहाँ पर रव तो correct answer हो जाएंगे, रवी सिनहा, option number 1, जो है, वो correct answer हो जाएंगे, ठीक है, अगला question, तो दोस्तों, यह थे हमारे previous day के question, जहां पर हमने किया है, revision, so that कि previous day के question भी हमें याद रहते चले, ठीक है, अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे, top 5 news of the day, जिसे कहा जाता है, दिन के 5 इसे तो important है, और आपको पता होना चाहिए कि आपके आसपास क्या-क्या चल रहा है, तो चलिए एक-एक point पे नज़र डालते हैं, पहला point आपकी screen पर यह रहा, largest ever deal, दोस्तों, अब तक की सबसे बड़ी deal हुई है, Indigo orders 500 Airbus, कितने दोस्तों, 500 Airbus, A320, family aircraft, वर्थ रुपीज, $50 billion, अब तक की सबसे बड़ी deal, जहां पर Indigo ने दोस्तों, ओर्डर किया है, 500 Airbus, A320, ठीक है, जिसकी कीमत कितनी है, $50 billion, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला जो है point, वह है, UP, UP to host the country's first MotoGP event in September, सितंबर में पहली बार जो हो रहा है, UP host करने वाला है, MotoGP, ठीक है तो पहला MotoGP कहां पर होने वाला है, UP में, कब होने वाला है, September में, ठीक है, चलिए, आगे बात करते हैं, अगला point, जो है, Vice President to Chief Guest at International Day of Yoga 2023, 2023, जो है, दोस्तों, योग दिवस के लिए, अंतराष्टी योग दिवस के लिए, Vice President, जो है, वो Chief Guest होंगे, Vice President कोने, जगदीब धन कर जीएं, ठीक है, आगे बात करते हैं, आगला, जो है, भवानी देवी, भवानी देवी, जो है, Created History by Clinching India's First Medal at Asian Fencing Championship, यह आपसे सवाल, already, question भी पूछा गया है, एक्जाम में एक बार, कि भवानी देवी, किस खेल से सम्मंदित हैं, तो यह Fencing से हैं, अब यह Fencing होता क्या ह Fencing में आपने देखा होगा, दोस्तों, वाइट कलर की पोशाक, पूरी कवर होती है, फेस भी कवर होता है, और एक स्वाड होती है, पतली सी तलवार होती है, जिससे लड़ा जाता है, उसको हम लोग कहते हैं, ठीक है, चले, आगे बात करते हैं, अगला पॉइंट जो है, आ कौन सा देश है, ओमान, ओमान की कैपिटल कहा है, मसकट है, ठीक है, चले, तो थोड़ा डीटेल में चलेंगे, और अब हम लोग देखेंगे, हैडलाइन, हैडलाइन, दोस्तों, आपने देखा होगा, अखबारों में, बोल्ड में होता है, और टॉप पर होते हैं, हर एक न देखेंगे, इंडिगो ने, जो है, पचास अरब डॉलर के जो है, पांसो एरबस, ए थ्री टू जीरो फैमिली एरक्राफ्ट का ओर्डर दिया है, कितने बस इसका ओर्डर दिया है, उसका दोस्तों कीमत कितना है, तो आपको याद रखना है, यहाँ पे डॉलर 50 बिलियन, या फिर मैं कहूं यहाँ पे 50 अरब, पचास अरब डॉलर, ठीक है, यह आपको ध्यान रखना है, लार्जिस्ट एवर डील, इंडिगो ओर्डर 500 एर बस, ए थ्री टू जीरो फैमिली एरक्राफ्ट वर्थ रुपीज, 50 बिलियन, ठीक है, चले, आगे बात करेंगे, कलिंग स्टेडियम में, 62 जो है, राष्ट अंतराज सीनियर अथलेटिक्स चेंपेशिप का समापन हो गया है, ठीक है, कौन सा था, 60 सेकेंड था, यह आपको ध्यानक न, यह कुशन पूछा जाता है, ठीक है, 60 सेकेंड नैशनल इंटर स्टेट, सीनियर अथलीट चेंपेशिप कॉ उडिसा में है, ठीक है, याद रखेगा, यह बास अठवा था, ठीक है, आगे बढ़ते है, अगला हैडलाइन जो है, गूगल डूडल, गूगल डूडल ने भारती जैव रसानेग कमला सोहानी के एक सो बारवा जनम दिन मनाया, ठीक है, गूगल डूडल, याद रखेगा, किसका कमला सोहानी, एक दोस्तों, यहाँ पर क्या थी, यह कैमिस्ट थी, ठीक है, गूगल डूडल सेलिबरेट्स इंडियन बायो कैमिस्ट कमला सोहानी, 112th बर्थडे, ठीक है, यह याद रखेगा, आगे बात करते हैं, अगला जो है, यूथ नेशनल बॉक्सिंग चैम्प सर्विसिस स्पोर्स कंट्रोल बोर्ड, ठीक है, चले, आगे बात करते हैं, अगला हैडलाइन है, भारती सेना की टुकडी ने मंगोलिया में बहु राष्टे सांती स्थापना सयुक्त अभ्यास एक खान क्वेस्ट, क्या है, खान क्वेस्ट 2023 में भाग लिया है, ठीक है, त कि इंडिया और मंगोलिया के बीच में होता है, तो यहाँ पर लिखा है, इंडियन आर्मी कंटिजेंट पार्टिसिपेट मल्टी नेशनल पीस कीपिंग जॉइन एक्सराइज एक्स खान क्वेस्ट 2023 इन मंगोलिया, ठीक है, चले, आगे बात करते हैं, अगले हैडलाइन प ठीक है, यह आद रखेगा, और दोस्तों, गूगल डूडल क्या है, आप जब गूगल ओपन करते हो, तो आप लोगों कई बार गूगल में अलग-अलग तस्वीर दिखाई देती है, तो गूगल जो है, गूगल डूडल कहीं न कहीं, जोस्तों, इंपोर्टन डे को, इंप पस तेलगू कोरिगराफर थे, ठीक है, इनका जो है, अभी हाली बे निधन हो गया, आगे बात करेंगे, अगला जो है, कमल किशोर चटवाल, कौन कमल किशोर चटवाल जो है, यहाँ पे इंदरप्रस्त गैस लिम्टेड के नय प्रबंधन निदेशक, ठीक है, कमल किशोर जो बने है, becomes new MD, Managing Director of इंदरप्रस्त गैस लिम्टेड, ठीक है, तो नाम ध्यान रखेगा, कमल किशोर चटवाल, ठीक है, क्या बने है, MD बने है, किसके इंदरप्रस्त गैस लिम्टेड के, ठीक है, आगे बात करेंगे, अगला है, विश्वे शर्नार्थी दीवस, बीस उनको celebrate किया गया है, इसकी theme क्या थी, hope away from home, ठीक है, क्या या थी, hope away from home, आगे बढ़ें, चले, आगे बढ़ते ही, अगला जो है, मध्यसिता कानून में सुधार की सिफारिश करने के लिए, सरकार ने पैनल का गठन किया है, government sets a panel to recommend arbitration law reform, कौनसा? arbitration law reform के लिए एक panel बनाया गया है, ठीक है, आगे बात करेंगे, अगला जो है, आइनेस वागीर, क्या है, आइनेस वागीर, जो है, कोलंबो की प्रक्रिया से सम्मंदित यात्रा के लिए तयार है, आइनेस वागीर, set to embark on operational visit to कोलंबो, ठीक है, याद रख आगे बात करते हैं, अगला जो है, गहलोत ने राजस्थान में धार्मिक प्रेटिन को बढ़ावा देने के लिए 13.48 करोड रुपे मंजूर किये हैं, ठीक है, गहलोत किलियर्स 13.48 करोड रुपीज for promoting religious tourism in राजस्थान, ठीक है, अगला जो हैडलाइन है, यूपी, यूपी इवेंट इन सेप्टेंबर, ठीक है, आगे बात करते हैं, यहाँ पर तजिंदर पाल सिंग, कौन? तजिंदर पाल सिंग तूर ने भूवनेश्वर में, जो है, अंतराज चैंपेंशिप में नया एशियाई शौट पुट रिकॉर्ड, शौट पुट आपने देखा होगा, ठीक है, बॉल होता है, लोहे का बॉल होता है, ठीक है, उसको फेका जाता है, तो उसमें रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है, टजिंदर पाल सिंग, तूर सेट्स न्यु एशियन शौट पुट रिकॉर्ड इन इंटर स्टेट चैंपेंशिप in भूवनेश्वर, ठीक है, नाम तो आप से पुछा जाएगा लेबर सब्मिट कहां पर होने वाला है तो आपको याद रखना है दो दिन का होगा और यह होगा बिहार में चले आगे बात करते हैं अगला है ओमान ओमान ने योग के माध्यम से देश को बढ़ावा देने वाली पहली विदेशी सरकार के रूप में इतिहास रचा है ओमान creates history as first foreign government to promote country through योगा ठीक है अपने देश को योगा के थ्रू जो है प्रमोट किया है ठीक है आगे बात करते हैं उपराश्टिपती अंतराश्टि योग दिवस 2023 में मुख्यतिती होंगे ठीक है वाइस प्रेसिडेंट टु बीज़ चीफ गैस्ट of international day of yoga 2023 अगला जो headline है product of the year ने अपने पंद्रवे anniversary एडिशन के विजेताओं की घोशना की है product of the year जो है अनौंस इस winner of its 15th anniversary edition ठीक है चलिए आगे बात करते हैं आगला जो है विंधम क्लार कौन विंधम क्लार्क ने अपना पहला बड़ा खिताब जीतने के लिए US Open जीता है ठीक है विंधम क्लार्क wins the US Open for his first major title ठीक है चलिए आगे बात करते हैं भवानी देवी ठीक है भवानी देवी एशियाई तलवार बाजी ठीक है फैंसिंग को तलवार बाजी कहते है आप लोग देखे देख सकते है वाइट कलर का पूरा पोशाक रहता है अभी इ पाजी चैंपियंशिप में भारत के लिए पहला पदक जीतकर इतिहास रज़ दिया है भावानी देवी क्रिएटेड बाई क्लिंचिंग इंडिया फर्स्ट मेडल एड़ एड़ी एशियन फैंसिंग चैंपियंशिप ठीक है चले आगे बात करेंगे तो यह दोस्तों थे जल्दी जल्दी से और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फड़ावर से लाइक और शेयर भी करते हैं चलेंगे तो यह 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 तो दोस्तों यहां पर आपके लिए पहला कोश्यन यह रहा विच ओफ दा फॉलॉइंग एरलाइन सील बिगेस्ट एवर डील अविएशन हिस्ट्री ओर फाइवंड़ एर बसे प्लेन इन जून 2023 ठीक है निमलिखित में से किस एरलाइन ने जून 2023 में 500 एर बस विमानों को ओर देकर विमानन इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा इंडिगो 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 तो करेक्ट आंसर हैं आप क्यों हो जाएगा करेक्ट आंसर ओप्षिन नमबर सी इस दी करेक्ट आंसर थोड़ा सा डीटेल में चलेंगे तो इंडिगो के सहसंस्थापक राहुल भाटिया ने पैरिस एयर शो में लगभग 50 अब तक का सबसे बड़ा order देकर इतिहास रच दिया है जहां ठीक 18 साल पहले उन्होंने airline के पहले 100 A32 कितने 100 A320 का order दिया था ठीक है 18 साल पहले 100 A320 का order दिया था अब जो है 500 Airbus A320 का order दिया है यह आपको ध्यान रखना है ठीक है चले आगे बढ़ते हैं अगले question पर अगला 62nd National Interstate Senior Athletic Championship conclude ठीक है निमलिखित में से किस स्थान पर 62 राष्टी अंतराज Senior Athletic Championship का समापन हुआ है भूबनेश्वर चिन्नाई दिल्ली और बैंगलूरू कहां पर हुआ है भूबनेश्वर भूबनेश्वर कह रहे हैं यहां पर correct answer क्या हो जाएगा भूबनेश्वर हो जाए 62 वी अंतराज Athletic Championship 19 जून 2023 को भूबनेश्वर में समपन हुई है ठीक है शौट पुट जो है शौट पुटर यहां पर तजिंदर सिंग तूर ने सर्वसेष्ट अथलीट का पुरुसकार जीता है ठीक है सर्वसेष्ट बेस्ट प्लेयर ठीक है याद रखेगा जबकि जोथ याराजी को बेस्ट फीमेल का मिला है ठीक है और तमिल नाडू में टीम जो है टीम चैंपेंशिप पुरुस जीती है जबकि उत्तर प्रदेश ने टीम चैंपेंशिप महिला जीती है ठीक है अगर मैं बात करूँ टीम की तो तमिल नाडू है मेल में और फीमेल में कौन है उत्तर प्रदेश है, male player कौन है, best player, तो तजिंदर सिंग है, और best female player किसे उत्त दिया गया है, जोती यराजी को दिया गया है, ये नाम आपको ध्यान रखने है, ठीक है, प्रतियोगिता के लिए तमिलनाडू को overall champion पुरुसकार से भी समानित किया गया, overall अगर champion की बात करें त भुवनेश्वर आखिर है कहां पर, तो भुवनेश्वर capital है, क्या है, capital है, किसकी है, उडिसा की capital है, किसकी है, उडिसा की capital है, ये याद रखेगा, उडिसा की अगर मैं बात करता हूँ, यहां के मुख्यमंत्री, मतलब CM कौन है, तो नवीन पतनायक जी है, कौन है, नवीन हाली में 2023 में ही क्या हुआ था यहां अटि साकी हरे बगुए बात करता हूं तो यहां पर आपको राश्वय द्यान देखने को मिलेंगे एक तो सिमली पाल कौनसा सिमली पाल और दूसरा जो भीतर कनिका कौन सा है भीतर कनिका और सबसे बड़ी बात यहां पे कि जो खारे पानी की जील है ठीक है सबसे बड़े खारे पानी की जील वो आपको राजस्थान में ही मिलती है जिसका नाम है चिलिका जील ठीक है चिलिका लेक इंग्रिश में कहेंगे हिंदी में कहेंगे चि कुछ जेसे की आप देखोगे यहाँ पर आपको जगनाथ मंदिर मिलेगा ठीक है जगनात मंदिर ठीक है और अभी दोस्तों जगनात यात्रा भी चली थी क़ल हना कल यह चा रखेंगे उसके अलाबा लिंग्घराज मंदिर idd gleich a ठीक है और कौन सा देखने को मिलेगा यहां पर संटेमपल और संटेमपल को हम लोग क्या कहते हैं को नाइट एक नएट हम ब्लेक पगोडा केथें बहुत बार एक्जाम में पूँचा जाता है कि विच टैमपल इस नोन AS ब्लैक पगोड़ा ठीक है तो किसको कहा जाता है सूर्य मंदिर को ही कहा जाता है किसी देवता की पूजा होती है यह आपके MTS exam में पूछा गया था तो सूर्य देवता की पूजा होती है ठीक है अच्छा अगर हम बात करते हैं उडिसा में तो यह कुछ दांस पूछ लिए ज घूमूरा घूमर जो है राजस्थान का है को हां फैस्तिव topics? फैस्टिवल अगर आपसे पूछ लिया जाए तो फैस्टिवल कोँंसा है नौकई है कौँसा है नौकई है राजापर्व कौणसा राजआ कर्फ अभी हाली में pressing मना इंग्या तो राजा पर्व ये भी आद स्क्रीन पर यह रहा नेम दा फ्रस्ट इंडियन वुमेंट टू अंड पीएचडी इन साइंटिफिक डिसिप्लीन गूगल डूडल डूडल सेलिब्रेट्स हर वन हंडेड़ त्वेल्ट बर डे ओन जून एटीन वैग्यानिक विशह में पीएचडी अरजित करने वाली पहली भारती महिला का नाम बताईए गूगल डूडल ने 18 जून को उनका 112 जनम दिन मनाया है कमला सुहनी सुचित्या किपलानी राजकुमारी अमरितकोर और निर्जा भनोट कमला सुहनी विज्ञानिक विशह में पीएचडी करने वाली पहली भारती महिला थी ठीक है उन्होंने केंब्रेज विश्विद्याले में एक शोध छात्रवर्ती अरजित और की और उर्जा उत्पादन के लिए महतोपून एंजाइम यहां पे साइटोक्रोम सी की खोज की थी और पाया की यह सभी पोधों की कोशिकाओं में मौजूद था सुहानी को विज्ञान में उनके योगदान के लिए राष्टपती पुरुसकार से सम्मानित किया गया था और वहाँ बॉम्बे में रॉयल इस्टिटूट ओफ साइंस की पहली महिला निदेशक भी थी ठीक है तो यह पहली महिला है जिन्हों ने दोस्तों क्या किया था पी एचडी किया था यह आपको ध्यान रखना है पूछा जा सकता है क्या नाम है सबसे पहले किसी भी राज की अगर हमसे पूछा जाए कि पहली मुख्यमंत्री कौन थी वह सुच्चिता क्रिप्लानी थी और राजकुमारी अमरित को और दोस्तों आप लोगों ने नाम इनका सुना होगा समविधान सभा जब बनी थी उसमें 15 महिल आए थी कितनी महिल आए थी यह दोस्तों पॉलिटिक्स का मैं आपको बता रहा हूं 15 फीमेल्स थी यहां फिर मैं कहूं 15 वुमेन थी ठीक है विमेन और इसमें से राजकुमारी अमरित को और एक थी सुचित्रा क्रिप्लानी थी एनी बैसेंट थी ठीक है और यहां पर विजय लक्ष्मी पंडित थी ठीक है सरूजनी नाइडू थी यह तोस्तों कुछ फीमेल्स के नाम है जो आपको याद रखना है आगे बढ़ें हाजी चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कुशन आपके स्क्रीन पर यह रहा विच ऑफ यह फिर इन चंडीगार्ड तो यहां पर अगर हम बात करते हैं वार फिर से जिक्किम के गैंग टॉक में छठी यूथ में नेशनल बॉक्सिंग्यंशिप की टीम को यहाँ पे चैंपेंशिप का खिताब जीत कर अपने अधिकार को गुहर लगाई है नौसवन दो रजत और दो कां से सही 13 पदकों के साथ तालिका में शीर्ष पर रहा है हरियाना और चंडीगड जो है उन्होंने 54 और 20 अंकों के साथ क्रमशा दूसरा और तीसरा इस्थान प्राप्त किया है और SSB ने आशीष 54 किलोग्राम के सर्वसेष्ट मुक्यबाज घोशित किये गए जबकि सिक्किन के जैन्त डागर को पूरे टूर्नामेंट में शांधार प्रदर्शन के लिए जो है मोश्ट प्रormuş्रमेंशिंग बॉक्सर का पुरिस्कार दिया गया है ठीक है अब दिखिये दोस्तों सिक्किम की बात कर रहें ठीक है सिक्किम के अगर हम बात करें तो सिक्किम जो है भारत का एक राज जह है इसकी capital जो है वो क्या है गैंग टॉक है क्या है यहां के जो है मुख्यमंत्री है वो कौन है पी-स तमांग है पियस तमांग है यहाद रखेगा यहां के गवर्नर कौन है लक्षमी प्रशाद है क्या या लक्षमन प्रशाद है यह भी आपको नाम ध्यान रखना है ठीक है अगर हमसे पूछा है सिक्किम विश्व का पहला ऐसा दोस्तो राज्य बना जिसको और्गनिक स्टेट का दर्जा दिया गया और कब दिया गया? 2016 में, ये भी याद रखेगा, सिक्किम के अगर मैं बात करता हो, तो यहाँ पर आपको कुछ दर्रे मिलेंगे, फेमस दर्रे मिलेंगे, पासे मिलेंगे, जिनका नाम कैं है? नातुला क्या है? नातूला है, ठीक है, और कौन सा है? शिपकिला है क ठीक है, कंचन जंगा की पहाडियां आपको यहीं पर मिलेंगी, ठीक है, क्या है कंचन जंगा की पहाडियां, कंचन जंगा की हाइट किती है, 8658 मीटर है, यह भी याद रहेगा, कंचन जंगा नैशनल पार्क भी आपको यहीं पर मिलेगा, क्या मिलेगा, कंचन जंगा नैश 2011 census के according जो है सबसे कम population population जो है सबसे कम ठीक है lowest population यहां की थी यह भी याद रखेगा lowest population ठीक है सबसे कम जनसंख्या वाला राज है कौन सिक्क्यम ठीक है तो याद रखेगा आगे बढ़े अगले कोशन पर अगला कोशन आपकी स्क्रीन पर यह रहा इन विच ओव दा फॉलॉइंग फॉलॉइंग कंट्री इंडियन आर्मी कंटेंजेंट पार्डिसीपेर्स इन मल्टी नैशनल पीस कीपिंग जॉइंट एक्स खान क्वेस्ट 2023 निमलिखित में से किसी देश में भारती सेना टुकडीक ने बहुराश्टी अशान्ती स्थापन सयूक्त अभ्यास एक्स खान क्वेस्ट 2023 में भाग लिया मंगोलिया कजाकिस्तान तुर्कमेनिस्तान और केरेगस्तान क्या होगा यहां पर करेक्ट आंसर मंगोलिया correct answer हो जाएगा ठीक है मंगोलिया इस दीक correct answer थोड़ा detail जलते हैं भारती सेना का जो है दल मंगोलिया में बहुराश्टी शांती इस्थापना सयुट अभ्यास एक एक से खान क्वेस्ट 2023 में भाग ले सुख जो है वहां के राश्ट पती है उन्होंने अभ्यास का उद्धाटन किया है ठीक है और भारती सेना का प्रतिनिद्व जो है गड़वाल राइफल कौन सा गड़वाल राइफल के एक दल द्वारा किया जा रहा है ठीक है तो आपको ध्यान बतर जो है यहां की कैपिटल है और मंगोलिया में एक मरुस्थल बहुत फेमस है मरुस्थल जिसका नाम है गोबी क्या है गोबी डैजट ठीक है हिंदी में कहेंगे गोबी मरुस्थल और इंगलिश में कहेंगे गोबी डैजट ठीक है याद रहे है मंगोलिया के साथ इंड या exercise करती है और उस exercise का नाम क्या है नुमेडिक elephant है क्या नुमेडिक elephant यह आपको नाम ध्यान रखना है actually क्या है मंगोलिया दो देशों के बीच में sandwich की तरह है किसकी तरह है sandwich sandwich आपने देखा न न उपर की तरफ ब्रेड नीचे की तरफ ब्रेड बीच में salad वगेरा होता है उसी तरीके से उपर USSR नहीं रशिया क्या है उपर रशिया है ठीक है और नीचे की तरफ कौन है चाइना है तो यह याद रखेगा तो रशिया और चाइना के बीच में यह as a sandwich work कर रहा है ठीक है आगे बात करें चले तो यहाँ पर सुबा सुबा सेंडविच नाम सुनते ही breakfast का तो ठीक है चाहिए आगे वड़ते हैं अगले question पर अगला सवाल फाइबर sculpture अबाकांस human figures और इन में से कोई भी नहीं फाइबर sculpture फाइबर sculpture तो correct answer यहाँ पर क्या हो जाएगा correct answer होगा दोस्तो अबाकांस क्या होगा अबकांस correct answer होगा ठीक है अबकां ठीक है चले थोड़ा सब detail में चलते हैं तो गूगल डूडल ने एक विशेश डूडल के साथ जो है यहाँ पर पोलिश मूर्तिकार Magdalunda जो है अबा कुनोविक्ष को जो है तिरानवा जनम जो है जनम दिन मनाया है उनका जनम 20 जून 1930 को पोलेंड में हुआ था कहां पर हुआ था पोलेंड में हुआ था ठीक है पोलेंड पोलेंड की capital क्या है दोस्तो जल्दी से पताईए वार्शो है क्या या फिर कुछ और ह ठीक है उसने एक नरम मूर्तिकाल विक्सित की जिसमें 1960 के दशक में कपड़े को तीन आयामों में बदल दिया प्रतिष्ठानों के इन नए रूपों को छट से लटकाया गया और उन्हें अबकन अबकन कहा गया क्या कहा गया अबकन ठीक है तो अबकन के लिए ये जानी जा पर 380 लोग लाइब है फड़ा वर्स एक बार लाइक और शेर करते हो 400 के उपर लेके चलते हैं अगला कुशन आपके स्क्रीन पर ये रहा राकेश मास्टर जी का हाली में निधन हो गया अगला को यहां पर दोस्तो थोड़ा डीटेल में चलते हैं राकेश मास्टर का नेम यहां पर राकेश मास्टर के नाम से मशूर एक तेलगू या फिर टॉलिवूड कोरिग्राफर S. रामाराव का निधन हो गया इनका असली नाम कहा है S. रामाराव ठीक है और लेकिन इनको राकेश मास्टर के नाम से जाना जाता है ठीक है उन्होंने 500 से अधिक कितने 500 से अधिक फिल्मों में काम किया है और उनका काम अपनी उर्जा रचनात्मक्ता और तकनीकी सटिकता के लिए जाना जाता था ठीक है उनकी कुछ प्रसिद्ध कोरिग्राफी में जैसे हैं यहां पर रिंगा रिंगा रोजेस ठीक है और इश्कवाला लव गाने का शामिल है ठीक है उन्होंने जो है डिस्को डांसर डिस्को मास्टर ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कुशन है फू इस दा न्यू मैनेजिंग डाइरेक्टर ऑफ इंद्रप्रस्त गैस लिमिटेड ठीक है इंद्रप्रस्त गैस लिमिटेड के नए प्रबंध निर्देशक कौन बने हैं क्या वो संजे कुमार है कमल किशोर च कौन हो जाएगा कमल किशोर चटेवाल ठीक है थोड़ा डीटेल में चलते हैं तो कमल किशोर चटेवाल जो है उनका इंद्रप्रस्त गैस लिम्टेड के नए प्रबंधन निर्देशक मतला मैनेजिंग डाइरेक्टर के रूप में इनको न्यूट किया गया है संजे कुमार संजे कुमार IGL के पिछले प्रबंध निर्देशक थे पहले इंद्रप्रस्त गैस लिम्टेड है उसके पहले मैनेजिंग डाइरेक्टर जो थे वो थे कौन संजे कुमार ठीक है उन्होंने गेल लिम्टेड में निर्देशक की भूमी का भी निभाई है 2020 में IGL को Green Tech Safety Award भी म पात करेंगे अगला question what is the theme of World Refugee Day 2023 यहां में पुछा जा रहा है 2023 में विश्वशन नार्थी दिवस की theme क्या है World is family together we welcome hope away from home with refugees क्या होगा correct answer hope away from home तो यहां पर correct answer हो जाएगा hope away from home is the correct answer यह हो जाएगा theme of World Refugee Day in 2023 और World Refugee Day कम मना गया है फड़ावर से comment box में बताईए ठीक है चले आगे बात करते हैं तो दोस्तो विश्व सरनार्थी दिवस सयुक्त राष्ट द्वारा 20 जून को प्रतिवर्ष आयोजित किया जाने वाला एक अंतराष्ट दिवस है यह दुनिया भर के सरनार्थियों को सम्मानित करने के लिए मनाया जाता है और यह दिन पहली बार 20 जून 2001 ध्यान से देख लिजे दोस्तो 2001 में पहली बार World Refugee Day जो है मनाया गया था ठीक है को सरनार्थियों की स्थिती से सम्मंदित 1959 के सम्मेलन की पचासवी वर्षगाट की मानेता में स्थापित किया गया था वर्ष 23 की थीम है Hope Away From Home क्या है Hope Away From Home इसकी थीम है यह याद रखेगा आगे बढ़ेंगे अगला कोशन है who has been appointed to lead the panel to recommend reforms in the Arbitration and Consolation Act मध्यसता और सुलह अधिनियम में सुधारों की सिफारिश करने के लिए पैनल का नित्त्व करने के लिए किसे निउक्त किया है किसे निउक्त किया है या फिर बोथ A and B या भी शेक शर्मा यहाँ पर कुछ लोग के रसर बोथ होना चाहिए ओके तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number one टीके विश्वनाथ जी करेंगे यह आपको ध्यान रखना है ठीक है चले आगे बात करते हैं तो थोड़ा डीटेल चलते हैं तो केंदर सरकार ने मधिस्ता और सुला अधिनियम की में सुधारों का प्रस्ताव देने के लिए एक पूर्व कानून सचीव टीके प्रणाली के लिए एक रूप रेखा की सिफारिश करें ठीक है चले आगे बढ़ते हैं अगले उस पर बढ़ेंगे अगला जो है Question which of the following Indian Navy ship set to embark on operational visit to Colombo in June 2023 निमलिखित में से कौन सा भारती नौसेना जहाज जून 2023 में Colombo की परिचालन यात्रा पर चाने के लिए तयार है आइनेस यहाँ पे वगशीर आइनेस देली आइनेस किरपन और आइनेस वगीर क्या होगया यहाँ पे correct answer वगीर वगीर कह रहे हैं यहाँ पे correct answer हो जाएगा आपका option number 4 आइनेस वगीर is the correct answer ठीक है थोड़ा सा detail में चलते हैं तो भारती नोसेना की आतिधुनिक पंडुबी आइनेस वगीर क्या नाम है इसका आइनेस वगीर 19 जून से 22 जून तक Colombo की परिचालन यात्रा पर जाने के लिए तयार है यह यात्रा जो है अंतराष्टी योग दिवस के नौवे संस्करण की स्मृति में हैं अंतराष्टी योग दिवस 2023 जिसका विशे क्या है Global Ocean Ring है उसका उद्देश दुनिया भर के लोगों को उनकी साजा खोज में जोड़ना है जो भारत की चल रही G20 अद्धेक्स्ता और वसुधेव कुटमबम के सिधानत के साज जो है प्रदिनिद्ध है जो भी सभी के लिए एक जुट और सामंज स्पून भविश पर जोर दे तो याद रखेंगे आइनस वगीर नाम है ठीक है अगला होशन वाट इस दा अमाउंट क्लियर बाई राजस्थान स्टेट गवर्मेंट फॉर प्रमोटिंग रिलीजियस टूरिजम इन राजस्थान इन जून 2023 तीक है राजस्थान राजसरकार ने जून 2023 में राजस्थान में धार्मिक प्रेटरन को बढ़ावा देने के लिए कितनी राशी स्वीकृत की हैं 13.48 करोड 14.48 करोड और 15.48 करोड रुपए और 16.48 करोड रुपए और 16.48 करोड रुपए ऑप्शन नमबर ए ए ए कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर यहां पर क्यों जाएगा ऑप्शन नमबर 1 हो जाएगा रुपीज 13.48 करोड हो जाएगा ठीक है थोड़ा डीटेल में चलते हैं तो राजस्थान में जो है सरकार ने तीर्थी यात्रा और धार्मिक परेटरन को बढ़ावा देने के लिए तीन जिलों में जो है मंदिरों और दर्गाहों में विकास परियोजनाओं के है धार्मिक स्थल नागोर कहां पर नागोर जैसलमेर और अलवर जिले में इस्थित है मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने 2023 के राज बजट की जो है धार्मिक स्थलों पर विकास कारियों के लिए धन आवंटन की घोशना की थी ठीक है प्रमुख स्थानों में से जहां काम क किया जाएगा और नई सुवधाओं का निर्मान किया जाएगा वह जो है घाटेश्वर महादेव मंदिर है कौन सा है घाटेश्वर महादेव मंदिर और नागोर में दर्गा जो है हजरत यहां पर शम्शुद्दिन समंध दिवान जैसलमेर के काले डुंगर राय मंदिर आंसूर किले में माताजी मंदिर जितने लोग राजस्थान स्टेट एक्जैम की तैयारी कर रहे होंगे उनके लिए बहुत ही महत्वपून कॉश्चन हो जाएगा आप से पूछा जा सकता है कि जो लागत है कौन कौन से जो है धार्मिक स्थलों पर लगने वाली है तो यह भी कॉश्चन होगा तो यह याद रखेगा ठीक है चले आगे चले आगे पढ़ेंगे अगले उस पर पढ़ेंगे अगला जो आपके लिए रहा विच ओफ दा फॉलॉइंग स्टेट इस सेट टू होस्ट कंट्रीज फर्ष्ट मोटो जीपी जीपी इवेंट इन सेप्टेंबर 2023 निमलिखित में से कौन सा राज जो है सितंबर 2023 में देश के पहले मोटो जीपी कायर करम की मेजबानी करने के लिए तयार है मद्रप्रदेश उत्त्रप्रदेश तलंगाना और आंद्रप्रदेश और दोस्तों जिनों ने अभी तक लाइक नहीं किया एक फड़ावर से ला नौइडा में बुद्ध इंटरनेशनल सरकिट में देश के पहले मोटो जीपी रेसिंग इवेंट की मेजबानी करने के लिए तयार है आयोजन के दोरान जो है दुनिया भर से आए जो है महमानों को ODOP मलब यहां पर वन जो है डिस्ट्रिक्ट वन प्रोड़क्ट गिफ्ट हैंपर्स दिये जाएंगे ठीक है चले आगे बढ़ते हैं अगला दोस्तों अकली यह रहा विच ऑफ फॉलॉइंग पर्सन सेट न्यू एशन सौर्ट पूट रिकॉर्ड एट इंटर स्टेट चैंपेंशिप इन भूवनेश्वर निमलिखित में से किस व्यक्ती ने भूव हैं टर चलते हैं तो भारत के स्ट फूर पूट चलते हैं तो भारत के शीश शौर्ट पूटर ने भूवनेश्वर में अंतर आज चैंपेंशिप में एक नया एश्या शॉट पूट रिकॉर्ड बनाया है पंजाब का प्रतनेदित करने वाले 28 वर्सी एथिलीट ने 21.77 मीटर की भारी थ्रों के साथ जो अपने पिछले एशियाई रिकॉर्ड को तोड़ दिया है तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इन्होंने कितना फेका था इसकी वज़े से रिकॉर्ड तूटा है तो 21.77 मीटर है ठीक है तूर ने 21.49 मीटर के अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ दिया है जो उन्होंने 2021 में पटियाला में बनाया था अंतराज बैठेक एशियाई खेलो के लिए एक क्वालिफायर है ठीक है आगे बढ़ते हैं तो यहां से आपको बॉल फेकना होता है और बॉल जो है इसके ही भीतर होना चाहिए अगर यहां चला गया ठीक है इसके बाहर चला गया इसके बाहर तो फिर वो काउंट नहीं होगा इसके अंदर ही होना चाहिए और बॉल फेकने के बाद आपको यहीं से निकलना होता है अगर आप यहां से निकल गए इस लाइन से आगे से निकल गए तो वो foul कहलाता है ठीक है चलें आगे ठीक है आगे बात करते हैं अगला question which of the following state will host two days G20 labor engagement summit on June 2022 निमलिकित में से कौन सा राज 22 जून 2023 को दो दिवसी G20 श्रम सगाई सिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा बिहार पंजाब वेस्ट बेंगौल और गोवा यहां पर करसर बिहार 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 तो correct answer यहां पर क्या हो जागा बिहार is the correct answer यह याद रखेगा ठीक है अगर हम बात करते हैं तो यहां पर labor 20 summit जून बाइस तीश-2023 को होगा देश तो दो दिन बाद होगा ठीक है कहां पर होगा बिहार में बिहार के हम बात कर रहे हैं तो भिहार हमारे लिए important है ठीक है बिहार important क्यों है क्योंकि दोस्तों अभी आपको पता है UPSC का क्या है पटना है ठीक है और राजिपाल मतलब गवर्नर कौन है राजेंद्र आर लेकर कौन है राजेंद्र आर लेकर जो है यहां के पेंटिंग क्या है यहाद रहेगा मधुबनी पेंटिंग फैमस है यह याद रखेगा मधुबनी पेंटिंग और बिहार के बात करता हूं कि इनकी literacy rate कितनी थी तो सभी लोग बताईए 63% थी क्या अप्रॉक्सिमेटली 63% थी ठीक है और बिहार के अगर हम बात करते हैं तो यहां का famous एक डांस है जाट जटिन डांस कौनसा जाट जटिन डांस कई बार exam में पूछा जाता है कि जाट जटिन डांस किस राजिका है तो सरह त्योहार आपको यहीं पर देखने को मिलेगा सरहुल तयोहार यह भी पूछा जाता है ठीक है सरहुल आपको जारखन में मिलेगा और हमने बहुत सारी प्रोडॉक्त जिनको gi टैग दिया गया है जैसे की कतरनी राइस हो गया जो गया कतरनी rice हो और दोस्तों अगर टेक दिए गए हैं चले आगे चले अगले कोशन बढ़ते हैं अगला कोशन विच ओफ फॉलाइंग कंट्री बिकम्स फॉर्श्ट फॉरेंग गवर्मेंट तो प्रोमोट कंट्री थू योगा निमलिखित में से कौन सा देश जो है योग के माध्यम से देश को बढ़ावा दे लेंगे तो एक अग्रणी पहल में जो है उमान सल्तनत भारती दूतावास ने अंतराश्टी योग दिवस 2023 की पूर्व संध्या पर सोलफुल योगा सेरेन उमान नामक एक अभीनव वीडियो पेश किया था क्या नाम था इसका सोलफुल योगा ठीक है यह आपको ध्यान अ भारती दूतावास ने वीडियो बनाने के लिए ओमान के परेटर मंत्रालेक को सहाय कमपनी विजिट ओमान के साथ भागिदारी की या किसी विदेश सरकार द्वारा अपने देश को बढ़ावा देने के लिए योग का उपयोग करने का पहला और को धारन है ठीक है आप यह से लगा UAE से लगा हुआ है United Arab Emirates से यहां पर आप देख पाओगे Saudi Arabia से यह लगा हुआ है इस तरफ अरेबियन सी है इस तरफ Gulf of Oman है यहां पर Persian Gulf है ठीक है यह याद रखेंगे चले आगे बढ़ें आगे बढ़ते हैं अगला कुशन Which of the following person will be the chief guest at the International Day of Yoga 2023 at जवलपूर मध्यप्रदेश ठीक है निमलिखित में से कौन से वेक्ती जो है मध्यप्रदेश के जवलपूर में अंतराश्टी योग दिवस 2023 के मुख्य अतिती होंगे जगदीब धनकर नरेंदर मोदी द्रौपदी मुर्मो और अमिश्या जगदीब जगदीब धनकर तो करेक्ट आंसर हो जाएंगे जगदीब धनकर इस दी करेक्ट आंसर ठीक है अगर हम बात करें भारत के उपराश्पिती श्री जगदीब धनकर 21 जून 2023 को जबलपूर में अंतराश्टी योग दिवस जो है समारों के मुख्य अतिती होंगे और इंटरने इंटरनेशनल डे ओफ योगा के वैश्विक उस्ताको नेतत्व प्रधानमंत्री नरिंद मोदी द्वारा सयुक्त राज अमेरिका के न्यू योक में मैंने आपको उताएं यूनाइटे नेशन हैड़कॉर्टर में वह होंगे ठीक है यह आपको याद रखना है नर्मदा न सब्केर आना जाता है किस नाम से तो इसको मारवल सिटी के नाम से जैनते हैं यह आद को याद रखना है यह दोश्य नहीं जाबलपूर सिटी product is not in the list of the product of the year 2023 निमलिखित में से कौन सा जो है उत्पाद वर्स 2023 के उत्पाद में की सूची में नहीं है mobile phone air purifier life insurance और water heater क्या नहीं है mobile phone mobile phone कई लोग करें है ठीक है correct answer क्यों जाएगा mobile phone होगा correct answer क्या होगा mobile phone is the correct answer थोड़ा सा detail चलते हैं तो product of the year जो उत्पादर नवाचार के लिए दुनिया के सबसे बड़े उत्पोगता जो है वोट पुरुसकार ने भारत के अपने पंद्रवे वर्षिगाट संस्करनक में वर्स 2023 का उत्पाद विज्यताओं का अनावरण क्या है air purifier, ceiling fan, tower air cooler, water heater, water purifier और जीवन बीमा योजना सहीत विभिन शेलियों में अभिनाव उत्पादों को भारत भरके भगताओं और वर्स 2023 के उत्पाद के रूप में जो है वोट दिया गया है तो याद रखेगा इसमें mobile phone को include नहीं किया गया है ठीक है आगे बात करते हैं अगला question which of the following person win the US open for his first major title in golf ठीक है निमलिखित में से किस व्यक्ती ने गोल्फ में किस में गोल्फ में गोल्फ में अपने पहले प्रमुख खिताब के लिए US open खिताब जीता है क्या वो यहाँ पे विंधम Clark है, Rory McLauray है, Scotty Scheffler है और Cameron Smith है A option, A option, ठीक है तो यहाँ पे correct answer क्या हो जाएगा, विंधम Clark correct answer होंगे ठीक है, विंधम Clark ने 123 जो है US open जीतने के लिए अपना धैर बनाए रखाया और अपना पहला बड़ा खिताब हासिल किया और चार बार के प्रमुख विजेता, Rory McLauray किसको Rory McLauray को 9 साल में अपना पहला खिताब देने से इनकार कर दिया, ठीक है यह आपको ध्यानखना है, चले आगे बढ़ते हैं अगला question, भवानी देवी becomes Dash Indian Fencer to win a medal in the Asian Championship भवानी देवी Asia Championship में पदक जीतने वाली Dash भारती तलवार बाज है पहली हैं, दूसरी हैं, तीसरी हैं या चोथी हैं पहली हैं, पहली हैं कह रहे हैं तो correct answer है आपके हो जागा पहली है ठीक है तो यहाद रखेगा भवानी देवी किसे Fencing को तलवार बाज कहा जाता है तो अगर आप देखेंगे दोस्तों भवानी देवी ने जो एशिया तलवार बाजी Championship में भारत के लिए पहला पदक जीत कर इतिहास रच दिया है और चन्नाई की 29 वर्सी महिला ने समी फाइनल में उजबेकिस्तान की जैनब द्याबे को हराने के बाद महिला सेबर इस परधा में कास पदक जीता है 2003 के बाद एशिया तलवार बाजी Championship में भारत का ये पहला पदक है भावानी दो बार जो हैं दो बार की Olympian हैं और 2010 से भारती तलवार बाजी टीम से नियमे थे ठीक है वह इस समय सेबर इवेंट में दुनिया में 35 स्थान पर हैं 35 रैंक पर हैं तो आप उनकी तस्वीर देख सकते हैं भावानी देवी जी की ठीक है चले आगे बढ़ते हैं अगले कॉशन पर अगला कॉशन ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पर समय होता है समाप्त जहां पर आज हमने क्या किया है हमने शुरुआत किया था important day से तो important day कौन कौन से थे तो सबसे पहला तो international day of yoga दूसरा कौन सा था यहां पर म्यूजिक डे ठीक है और तीसरा था समर सॉलिस्टिस लॉंगेस्ट डे ठीक है यह आपको याद रखना है तीन इंपॉर्टेंट डे थे फिर हमने प्रीवेस डे पर कॉश्चन जो होंवग दिया था उसका आंसर किया है उसके बात हम लोगों ने प्रीवेस डे के कॉश्चन के रिवीजन किये थे तॉप फाइल न्यूज ऑफ दे डे किया है इंपॉर्टेंट हैड्लाइन हैड्लाइन पे उपर क्विज क्विज विट ऑल डीटेल एंड इस्टेटिक जीके के कॉश्चन के साथ और आज का होंवग आपके सामने यह रहा आज का होंवग है इन विच स्टेट हाइस्ट नंबर ऑफ और्चिट स्पीसीज आर फाउंड और किट जो प्रजाती होती है उसकी सरवाधिक संख्या किस राज में पाई जाती है यह आपको बताना है यह आपका होंवग है और इस क्लास की पीडिएफ आपको कहां पर मिले आपको मिलेगी टेलेगराम पर और टृरprocessiness को डिजू अपको बिलेगा है यूटूब सेश्ण के अपडेट मिलते हैं डेली पीडिएफ मिलते है और यह लिंक आप लोगों को लाइव चैट पर दे रहा हूँ, साथ में comment box में भी मिल जाएगा और आपको कहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, तो आपको वो मिल जाएगा कहाँ पर, आपको description में भी, तो चलिए, यहाँ पर हम लोग चलते हैं कि कैसे आप दोस्तों यहाँ पर ज Facebook चैनल पर चलेंगे, वहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है, थोरा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, आप देखेंगे, यहाँ पर Daily Current Affair की क्लास होती है, कल की है, परसो की है, डेली की क्लास है, आप यहाँ पर जाके class चेक कर सकते हो, ठीक है, अगर कोई दिन का आपको छ इसक्रिक नहीं भाद है, अब कल के questions के homework, किसने किसने की हैं, वो check कर लेते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले तो हम लोग जाएंगे, और यहाँ पे क्या करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे, डिस्रिप्शन की तरफ और देखते हैं, किसने किसने आँसर किया है, तो यहां पर द प्रश्या जग्रेब कॉमबेट 17 जून इन्वेंटर जैपैनिस अकीरा थीक है बहुत ही बढ़िया यहां पर इंदु जी फिर उसके बाद आंसर दिया है अमित जी ने आंसर दिया थेंक यू फॉर वंडरफुल सेशन वेलकम जी फिर उसके बाद है क्रोश्या जग्रेब है क यहां पर यहां पर दिया है राहुल बिश्वास ने कॉमबेट ठीक है मैं कभी ठीक थेंक यू मच फॉर बिश्वास वेलकम राहुल बिश्वास जी फिर इसके बाद यहां पर दीप नारायन जी आंसर कर रहे हैं ठीक है यहां पर देख लिए तो उसको एक बार देख लीजेगा 17 जून होना चाहिए ठीक है ठीक है इंवेंटर मिया कावी है थेंक्यू सर आपका चोटा बीबी कैसा है चोटा बीबी अच्छा है अभी परशान कर कर रहे हैं शर पर बहुत ही बढ़ कि ने आंसर किया है ठीक है शिव जी ने ऑनसर किया है यहांद तोर्शा जी औक फेraham क्लास सक रही वंगेपर but I don't know Hindi, can you please say main English, actually I am going to take a special class for the SSC phase 11, if you are present here right now then you can understand right now so this Saturday I am going to take a single class for the current affair, for the 9 month current affair for SSC selection phase 11 and SSC CHSL tier 2, so you can attend my class on Saturday in the morning 6 to 8 am, okay अब आपको सहे समझ में आगय होगा but sorry Mahalakshmi ji, मुझे नहीं पदा दा आपको Hindi नहीं आती, ठीक है, but यहां पर It's Me ने answer किया है, बहुत ही बड़िया, फिर उसके बाद यहां पर कार्तिक जी ने answer किया है ठीक है, फिर यहां पर बंगा राजु ने answer किया है जितने भी country rule किया है, वो commonwealth करते, सर आपने बताया कि अंग्रेजों ने जितने भी country में rule किया है, वो ही commonwealth game में participate करते हैं बट ब्रिटेन ने तो अमेरिका में 200 एर तक राज किया था अमेरिका common, दोस्तों यहां पर क्या होता, ब्रिटेन, ब्रिटेन ने दोस्तों अगर हम बात करें, सच है, यही है कि commonwealth game, वो ही country ब्रिटेन ने अपनी territory बनाई हो, ठीक है, तो ब्रिटेन ने जिसको भी territory बनाई हो, ठीक है, फिर यहां पर कह रहे हैं, धवल जी कर रहे हैं, आंसर, फिर उसके बाद है, सुनील, ठीक है, बहुत बढ़िया, और यहां पर सभी लोग ने अच्छे तरीके से आंसर किया है, इसी तरीके से आंसर करेंगे, ठीक है, और यहां पर आप लोग जा के क्या कर सकते हैं, description में, अवेल कर सकते हैं, सूपर कोचिंग, ठीक है, तो SSC सूपर कोचिंग है, जहां से आप कोर्स अवेल कर सकते हो, इसको जैसी क्लिक करोगे, link को आपके सामने एक new page open होगा, जहां पर आपको सारी details देते हैं, super teachers आप चेक कर सकते हो, कौन कौन यहां पर super teachers है, जो आपको, इनकी classes मिल जाएंगी, demo classes का कौन सी है, यह मिल जाएंगी, सारे classes चेक कर सकते हो, आप लोग यहां पर live series आपको मिल जाएगी, test series मिल जाएगा, study notes मिलेगा, ठीक है, और तो फिर उसे आप pricing पर जाओगे, तो आपको यहां पर कुछ plans मिलेंगे, 24, 12 और 6 month और till CGL tier 1, ठीक है, तो आप यहां पर जैसे देखोगे, यह 488 का था, इस पर already coupon code लगा हुआ है, apply coupon को option आ रहा है, तो गौरव M यहां पर coupon code है, ठीक है, इसको अगर आप apply करेंगे, तो अगर आपको अच्छा लगा है, तो दोस्तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और सब्सक्राइब कर ले जाएगा, और बेल आइकन बटन को जरूर दबाएगा, जिससे आपको सारे notification अप्टू डेट मिले, और कोई भी class आपकी छूटे ना, तो हम लोग मिलेंगे अगले सेशन में, एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ, जुड़ना मत भूलेगा, मेरे साथ, अभी सूबर साड़े आठ बजे, master class में, और दो पहर को दो बजे, GKGS के सवाल करेंगे, जहांपर हम लोग SSC, CSGL के लिए, तब तक लिए आप क्या करेंगे, अपना ख्याल र अवरультат सेशन के लिए के लिए Suddenly, प्ल om में भूले करेंगे, घर दो विए ऑट आप जए, जहांए वरता है, जए हमा दो दो सेशन के लिए मियान हिए भूब兩 है, जढ बसूले में, ऑना भूले लिए Efendimizल्हण के लिए लाव़ बाज़ पहरता है, मैं जरेبार है, ज हॉती है,